Hello everyone, रोशनी प्रोफेशनल वीडियेशन में आप लोग का स्वागत है तो आज मैं आप लोग के साथ एपर लिप्स सेयर करने वाली हूँ कि ठ्रेडिंग धागा से कैसे एपर लिप्स जो है कर सकते हैं आप लोग और बीगिनर्स हैं या आप पालर ओपेंड की हैं आपको एपर लिप्स करने में कोई भी प्राब्लम आती है तो इस वीडियो को जरूर देखेगा इसकी पना करिएगा तो चलिए पहले एपर लिप्स करने के पहले मैं पाउडर फिल करती हूँ ताकि हेइर्स जो है स्मूध हो जाए और अच्छे से दिखाई दे तो इस तरह से आप देख सकते हैं के काफ़ी हेइर्स निकल चुके हैं जैसा कि हमेशा करवाती है और काफी hairs tight और मतलब घने निकले हुए हैं और इन hair को निकालें बहुत ही pain होता है पर आपको साउधानी बरतनी होगी इसमें आपको क्या करना है इस तरह से hair को client से बोलेंगे अपने जीब से skin को tight करेंगी और आपको धागे से थोड़े-थोड़े hairs को खसाना है और जटके से निकालना है अगर आप धीरे-धीरे करेंगी तो बहुत ही ज़्यादा pain होगा तो आप इन बातों को ध्यान रखेंगी hairs को फसाएंगी और जटके से निकालेंगे अब देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ थोड़ा सी जो है मेरे hand moments है आप पास चल रहा है क्योंकि मेरी habit हो चुकी है पर आप लोग beginners है slow रखना और बाल को थोड़े थोड़े बाल को लेके जटके से निकालना है इतने फास धागे को नहीं चलाना है क्योंकि आपकी अगर हैविट नहीं रहेगी ति स्कीन में cut लगने की मदब दिक्कत रहेगी और इसकीन यहां के बहुत ही soft होती है जैसा कि आप ओ धागा को ब लाई ही जहाँ पर धागे को चलाएंगी ताकि cut ना लगें क्योंकि यहां की जो केंशु मेंod चमड़े होते हैं और धागा लगने को बहुत जादा ही pop upट सूज्च होत है इसले है चोरी धातों को द्याना है इसकिन सब च्छोटी बातों को ड्यान जरूर मादब आपने 5 करते बर, जैसे threading करते हैं, उसी साब से आपको करते जाना है, और आपको देखना है,10 की डायरेक्शन किस तरफ है, और उसी के भी फ्रिषा डायरेक्शन में आपको हैर्च को रिमूब करना है, तो इन सब बातों को ध्यान देंगे तो आप अच्छा एपरलिप्स कर सकेंगे त्रेडिंग कर सकेंगे और चुट चुटी बातों को जरूर ध्यान दे ताकि कस्टमर को भी कोई दिक्कत ना हो क्योंकि दिक्कत होगी तो अगली बार कस्टमर नहीं आएंगे देख सकते हैं अ सब बातों का और इस तरह से धागे से आराम से हिर्स को रिमूब लप कर दूंगी मैं अगर आप चाहे तो हैंसे वैक्स से भी निकलवा सकती हैं पर ज्यादातर औरते ध्रेडिंग धागा से ही निकलवाती हैं वैक्स नहीं करना पसंद करती हैं तो आप इन सब छोटी-छोट बातों को ध्यान में रखके आप अराम से अपर लिप्स करना सीख सकते हैं और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर ताइएगा और ज्यादा से ज़्यादा वीडियो को सेयर करिएगा लाइक करिएगा और हमारे इस्टाग्रम आइडी को भी फॉलो करिएगा जिसका लिंक मैं अपने डिस्टेशन बॉक्स में डाल दोंगी और मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट करिएगा जिसका लिंक उसका भी मैं डिस्टेशन बॉक्स में डाल दोंगी इस पे मैं अपने ब्यूटी पार्लर से डिटिव जो चीजे हैं सेयर करती हूं तो वीडिय में जरूर बताएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आपको हमारे वीडियो से क्या नॉलेज मील रही है अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है यह रूर कमेंट करिएगा तो इस वीडियो में फिर मीरेंगे तो तो कि लिए बाई बाई प्राइन प्राइन झाल झाल